आपने एक ऐसे सांसत को देखा है जो आपके प्रदी समर्पित रही हैं जिन्होंने लगातार आपकी समस्याओं को समझने और उनको सुलजाने का काम दिया है दूसरी तरफ पात सालों से आपने भाजप्पा की केंद्र में और प्रदेश में सरकार देखी हैं इसका भी आपको अच्छी तरह से अनुभव हो चुका है जब पात सालों पहले आपके सामने प्रचार करने के लिए ये आयत है आपने अपने सांसतिये क्षेत्र में पिछले पंदरा सालों से आपको हुआ है आपने एक ऐसे सांसत को देखा है जो आपके प्रची समर्पित रही है जिन्होंने लगातार आपकी समस्याओं को समझने और उनको सुलजाने का काम दिया है दूसरी तरफ पात सालों से आपने भाजप्पा की केंदर में और प्रदेश में सरकार देखी है इसका भी आपको अच्छी तरह से अनुभव हो चुका है जब पात सालों पहले आपके सामने प्रचार करने के लिए ये आये थे तो आपसे बड़ी बड़ी चीजें कही गई थे बाजप्पा ने बहुत भारी प्रचार किया था और बहुत सारे वचन किये थे उन्होंने कहा था कि दो क्रोर रोजगार हर सार आपके लिए पैदा करेंगे उन्होंने कहा था कि पंद्रा लाक रुपे आपके खासों में जाएंगे उन्होंने कहा था कि किसान की आमदनी दुगनी कराएंगे उन्होंने ये भी कहा था जैसे अशोक सिंग जी ने कहा कि अच्छे दिन आने वाले थे सच्चाई क्या है? पात साल भुजर गए हैं एक सच्चाई है जिसको आप जी रहे हैं इनके जूटे और खोकले वचनों को आपने खुद अपनी आखों से अपने जीवन से देखा है आपने देखा है कि किसान की आमदनी दुगनी नहीं हुई कम से कम आधी हो चुकी है कि किसान के उपच का दाम नहीं मिलता पीज खाज समय पे नहीं मिलते कर्द में डूब रहा है किसान उसको मदद करने के लिए उसकी सहायता के लिए सरकार कुछ नहीं करती आपने यह भी देखा कि पिछले पात सालों में खास तोर से उत्रप्रदेश में एक बहुत बड़ी समस्या आई और वो कि आपको पूरी रात अपनी खेतों में बैठना पड़ता है और आवारा पशुओं से अपनी खेतों की चौकीदारी करनी पड़ती है पिछले पात सालों में इनके प्रचार में इन्होंने यह भी कहा कि यह देश की चौकीदार है देश को सुरक्षित रखेंगे राष्टरवाद की लेकिन इससे बड़ा कौन सा राष्टरवाद हो सकता है कि देश के किसान को सुरक्षित रखें कि देश के किसानों के खेत सुरक्षित रखें कम से कम बहुत तो करके दिखा देते आज देश की स्थिती यह है कि तमाँ नौजवान बेरोजगार है, जो दो करोर रोजगार इन्होंने बताये थे, वह पैदा नहीं किये, उल्टा 50 लाख रोजगार घटे हैं इनके शातन में, 50 लाख रोजगार इन्होंने नोट बंदी द्रूरा घटाए, उस नोट बंदी के समय आपको बताया गया था, कि आप कतार में खड़े हो जाएए आप बहुत बड़ी देश भक्ती कर रहे थे कि आपकी देश भक्ती से काला धन देश में वापस आएगा लेकिन काला धन एक रुप्या वापस नहीं आया आप कतार में खड़े रहे क्या आपने किसी अमीर को कतार में खड़े हुए देखा क्या आपने भाजब्पा के किसी नेता को कतार में खड़े हुए देखा क्या आपको मालुम है क्या आपको मालुम है कि जो आपकी किसान की बीमा है जो हर महीने आपसे ली जाती है किसके जेब में जाती है आपके किसान बीमा जिससे हर महीने आपसे पैसे लिए जाते है वो रधान मंत्री जी के उद्योग पती मित्रों के जेब में जाती है दस हजार क्रोर रुपे का फाइदा आपके किसान बीमा से उनको हुआ है और जब आप पर आपत्री आती है, आपके खेतों का नुकसान होता है, तो आपको एक पैसा नहीं मिलता यह है आज की सरकार, मौजूदा सरकार, यह है उसकी राजनीती जब कॉंग्रेस पार्टी ने एक घोशना की, जी किसानों का कर्द माफ किया जाएगा तो इन्होंने कहा कि अर्थ व्यवस्ता में इसके लिए पैसे नहीं है कॉंग्रेस पार्टी की सरकारे आई, राजिस्थान, मध्यप्रिदेश और चथिसगर में सरकारों के बनने के तीन दिन बाद, तीन दिन के अंदर-अंदर राहुल जी की घोशना पर, राहुल जी ने किसानों के कर्द माफ कराए तीन दिन के अंदर-अंदर, कॉंग्रेस पार्टी ने घोशना की, की एक योजना निकालेंगे जिसको कहते हैं नियाए की योजना, नियाए योजना द्वारा, 72,000 रुपए साल आना हर गरीब के परिवार को दिये जाएंगे सरकार द्वारा महीने में आपको 6,000 रुपए मिलेंगे, जिससे कम से कम आप गरीबी की दलदल में से निकल पाएंगे कम से कम आपकी ये उमीद हो पाएगी कि उसमें से आप आगे बढ़ें, जब ये घोशना हुई, तो भाजब्बा के नेताओं ने फिर से वही बात कही, कि अर्थ व्यवस्ता में इसके लिए पैसे नहीं है, तो राहुल जी ने एक प्रशन उठाया, उन्होंने कहा, अगर आपके पास, देश के पास, किसानों और गरीबों के लिए पैसे नहीं हैं, तो जरा बताइए, कि पिछले पात सालों में, पात सौ पचास हजार क्रोर रुपे, पात सौ पचास हजार क्रोर रुपे, आपने बड़े बड़े उद्योगपतियों के कर्द कैसे माफ किये, इस इस सवाल का कोई जवाब नहीं है, और क्योंकि जो जनता सवाल उठाती है, जो विपक्षी दल सवाल उठाते हैं, उनका कोई जवाब नहीं है, इसलिए चुनाओ के समय, प्रचार करने के समय, आपके सामने फिजूल की बाते उठाई जाती है, आपके सामने ऐसी बाते उठा कि इस देश के नोजवानों को रोजगार कैसे मिलेगा, कि इस देश की महिलाओं को सुरक्षित कैसे बनाएंगे, कि आपके बच्चों के भविश्य को मस्बूत कैसे बनाएंगे, इसलिए मैं आप से आग रह करती हूँ, कि आप बहुत जागरुप बन जाएं, आप इनकी घो कॉंग्रेस पार्टी ने अपने नए घोशना पत्र में बहुत सारी ऐसी योजनाय बनाई हैं जिससे आपका फाइदा होगा। इस घोशना पत्र को आप बारीकी से पढ़िए और समझें। इसमें लिखा गया है की बारवी तक सरकारी पाक्षालाओं में शिक्षा मुफ्थ की मिलेगी। की हस्पतालों में स्वास की जांच और स्वास का इलाज मुफ्थ होगा। इसमें लिखा है कि प्रतिशत सांसद में महिलाओं के लिए अरक्षन होगा कि जितना पैसा सरकार शिक्षा पर खर्चती है उसका दुगना खर्चा जाएगा ताकि आग के बच्चों का भविश्य मजबूत बने किसानों के लिए एक अलग बजट बनाई जाएगा किसानों की मंदिया बने किसानों के लिए बहुत सारी ऐसी योजनाए है जो आगे बढ़ाएंगी इसमें यह भी लिखा है कि देश को मजबूत करने के लिए कौन कौन की योजनाए है इस अलग बजट में जो खास किसानों के लिए बनीगी उसमें हर साल आपको बताय जाएगा कि आपके लिए क्या क्या करा जाएगा और पैसे जो पैसे आपके लिए सरकार अलग से रख रही है उसका इस्तिमाल किस तरहे से किया जाएगा इस तरहे की योजनाएं तमाम इस घोशना पत्र में हैं नौजवानों के लिए उनके रोजगार के लिए बहुत सारी योजनाए हैं सबसे पहले कि दस लाख ग्रामीन स्टर पर रोजगार बनाए जाएंगे मनरेगा जिसको भाजपा की सरकार ने पूरी तरह से दुर्बल बनाया है उसको सबल बनाया जाएगा जो सौ दिन का मनरेगा था उसको तेड़ सौ दिन का बनाया जाएगा जो आज मजदूरी के आपको पैसे नहीं मिलते हैं आपको साल भर के लिए इंतजार करना पड़ता है वो सिलसला बंद होगा कि मजदूरी के लिए मनरेगा बनाया गया था आज भाजबबा के सरकार में जो मजदूरी से काम होने चाहिए वो जेसी भी द्वारा थेकेदारों द्वारा किये जा रहे हैं यह सलसला भी बंद किया जाएगा और मंजड़ेगा को मजबूत बनाया जाएगा इस सरकार ने साथ सालों में 24 लाख नौक्रियां खाली छोड़ी हैं सरकारी रोजगार कांग्रिस ने एलान किया है कि एक साल के अंदर अंदर 2020 के मार्श के महीने तक पूरी 24 लाख नौक्रियां भरी जाएंगे तो यह सब कांग्रिस की घोशनाएं हैं और जहां तक राइबरेली ख्षेतर की बाते हैं, आप जानते ही हैं कि राइबरेली में कितना काम किया गया है, आप यही सड़क जिस पे हम आए हैं, इसे बड़ी बड़ी हाईवे, छेचे हाईवे यहां से गुजर रही हैं, तमाम उद्योग खोले गए हैं, रेल कोच की फै जुरू कराएं, वे आज अधूरे पड़े हैं क्योंकि उन्होंने उन्हें रुकवाया हैं, चाहे एम्स का हस्पिताल हो, जिससे आप सब की स्वास के लिए बहुत सो विधा होती, वे आज सिरफ OPD के माध्यम से चल रहा है, उसकी इमारत भी नहीं बनी, तमाम ओवर ब्रि सब्रावपूर् है कि केंडर में हमारी सरकार आए, तो जब आप कांगरेस पार्टी को, और सोनिया जी को मजबूत बनाएंगे, उन्हें शक्ति देंगे, तो आप जंता को शक्ति दे रहे हैं, अपने आप को शक्ति दे रहे हैं, अपने क्षेत्र को, अफने भवश्य को श पूरे हूँ और आपके प्रती जो समर्पन और प्रेम की भावना उनके दिल में है और आपके दिल में उनके प्रती है वो भावना बरकरार रहे और हम आपके लिए हमेशा ही समर्पित रहेंगे समर्पित हैं और रहेंगे और ये सब बाते आप अच्छी तरह से जानते हैं अ सिर्फ एक बात कहूंगी कि कॉंग्रेस में होते थे कुछ समय पहले और जब कॉंग्रेस में होते थे तो मेरे पैर पढ़ के कहते थे कि दीदी आप मेरी बेहनों जीवन भर आपका साथ नहीं छोड़ूंगा और कॉंग्रेस का साथ नहीं छोड़ूंगा कुछ ही समय बाद भाजबबा में शामिल हुए उसके बाद अब हाल में मेरी माता जी के खिलाब चुनाव लग रहे है तो मैं सिर्फ यही कहूंगी कि जो अपनी पार्टी, अपने नेता और अपनी विचारधारा के प्रती समर्पित नहीं रहता निश्टावान नहीं रहता, तो जनता के प्रती कभी निश्टावान नहीं रह सकता तो सब सच्चाई आपके सामने है, आपको अनुभव है, आपके बहुत विवेख है मैं जानती हूँ, पूरी आशा रखती हूँ, कि आप सोनिया जी को भारी से भारी बहुमत से जिताएंगे और अपने एक शेत्र की विकार का सिलसला बरकरार रखेंगे बहुत बहुत धन्यवाद, जैहिन